साध्वी यौन शोषण और हत्या के मामले में जेल में सजा काट रहे डेरा प्रमुख राम रहीम 40 दिन की पेरोल पर बाहर आए हैं। हरियाणा की सुनारिया जेल से निकलने के बाद शनिवार को राम रहीम बागपत के बरनावा आश्रम में पहुँचे थे। अब राम रहीम द्वारा तलवार से cake काटते हुए Celebration करने का एक वीडियो social Media पर वायरल हो रहा है। अपनी जमानत अर्जी में राम रहीम ने कहा था कि वे 25 जनवरी को पूर्व डेरा प्रमुख शाह सतनाम सिंह की जयंती के मौके पर आयोजित एक कार्यक्रम में शामिल होना चाहते हैं। social Media पर सामने आए कथित वीडियो में डेरा प्रमुख को ये कहते हुए सुना जा सकता है, पाँच साल बाद ऐसा जश्न मनाने का मौका मिला है तो मुझे कम से कम पाँच cake काटने चाहिए। ये पहला cake है। शस्त्र अधिनियम के तहत हथियारों का सार्वजनिक प्रदर्शन प्रतिबंधित है और राम रहीम तलवार से cake काटते हुए नजर आए। आपको बता दें कि दुष्कर्म व हत्या के मामले में गुरमीत राम रहीम सुनारिया जेल में उम्र कैद की सजा काट रहा है। आधा दर्जन से अधिक गाड़ियों के काफिले के साथ सुरक्षा घेरे में गुरमीत राम रहीम को रोहतक की सुनारिया जेल से लेकर हरियाणा व उत्तर प्रदेश की बागपत पुलिस बरनावा आश्रम पहुँची थी। राम रहीम के आश्रम में प्रवेश करते ही मुख्य द्वार को बंद कर दिया गया था। बताया गया कि साध संगत के आश्रम के अंदर प्रवेश करने पर रोक लगाई गई है। पेरोल के नियमों का पालन करते हुए आश्रम में भीड़ नहीं जुटने दी जाएगी। यदि नियमों का उल्लंघन हुआ तो कार्रवाई भी कर दी जाएगी। गुरमीत राम रहीम के साथ हनीप्रीत व परिवार के सदस्य भी आए हैं। वहीं बागपत जनपद में आने पर राम रहीम को सुरक्षा दी गई है। डेरे के मुख्य द्वार पर पुलिस बल तैनात किया गया है। अब आश्रम के गेट पर पुलिस का सख्त पहरा है।